नमस्कार नेक्स्ट नाइन न्यूज देख रही है आप और मैं हूँ आपकी साथ प्रज्यासिक लोग सभा चुनाव खोले कर भारतिय जनता पार्टी ने आखिर कार बड़ा एलान करती दिया दरसल आपको बता दें कि लोग सभा सीटों पर अब नामों का फाइनल होना शुरू हो चुका है पहले लिस्ट में भारतिय जनता पार्टी ने अपने टॉप नेताओं के नामों को फाइनल कर दिया जैसे के नरींद्र मूदी, अमित शाह, निर्मला सीता रमन और शिवराज स सिंग चौहां जैसे दिगज नेताओं के नाम जो है वो इस लिस्ट में फाइनल हो चुके हैं ऐसे में कई नामों को इस लिस्ट से काटा भी गया जिहां आपको बता दें कि मशुहूर बॉलिवूड एक्टर शत्रु घंसनहा का नाम इस बार लिस्ट से काटा जा चुका है इसे के साथ कहा जा रहा है कि मध्यप्रदेश के भोपाल से मौझूदा संसद सद्वी प्रग्या की जगा अब पार्टे आला कमान शिवराज सिंग चौहान को चुनावी मैदान में उतारने पर एलान कर चुके हैं कहा जा रहा है कि शिवराज सिंग चौहान को इस बार पार्टे हाई कमान भोपाल से टिकेट देने जा रहा है पहले शिवराज सिंग चौहान के जिंदवाडा और विदीशा सीट से चुनाव लड़ने की बाते सामने आ रही थी लेकिन आपको बता दे कि अब शिवराज सि चुनाव लड़ने की चर्चाय तेज हो रही थी लेकिन अब आपको बता दें कि शिवराज सिंग चौहान की तरह जूती रदित्य संधिया की सीट को भी बदल दिया गया है और अब सिंधिया गौालियर नहीं बलकि गुना सीट से चुनावी मैदान में उतरते हुए नज़र शिवराज सिंग चौहान को भोपाल से टिकेट देने के बाद उनके समर्थकों के बीच काफी जादा खुशी देखने के लिए मिल रही है क्योंकि जब से विदान सभाचुनाव के परिणाम आए और शिवराज सिंग चौहान को मुख्य मंत्री नहीं बनाये गया तो हर किस पर अब विराम लगाते हुए आखिरकार पार्टी ने यहम फैसला सुना दिया है कि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री रहे शिवराज सिंग चौहान अब चिंदवाणा या फिर विदिशा नहीं बलकी बोपाल सीट से चुनाव लड़ेंगे ऐसे में सादवी प्रग्या का जिस तरह से टिकेट कट गया है और शत्रु घंसिना के भी टिकेट कटने की बात अब सामने आ रही है क्या पार्टी में एक बड़ी टूट की स्थिती यहाँ पर देखने के लिए मिल सकते है क्योंकि ये दिगज नेता है पार्टी में इनका क दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप सभी बने रहिए नेक्स्ट नाइन नियूस के साथ